या दुनिया रहास्यों से भरी पड़ी है एक ऐसा ही रहस्यों नियूज इंडिया एनाइन आपको दिखाएगा जहां भूतों का मिला लगता है जिसके दरगहा पर जाने मात्र से ही बुरी आत्माओं का अंत होता है जिहां हम बात कर रहे हैं मतुप्रतेश खनवास सहर से 20 किलोमेटर दूर सेलानी बाबा की मज़ार की जहां हर वर्फ लाखों के तादात में सेलानी बाबा की जियारत में आते हैं जिनके दरगहा में आकर भूत पिसाचों का अंत होने का दावा किया जाता है दावा ये भी किया जाता है जो बाबा के दरगहा पर आपने मननते लेकर आता है बाबा उसके हर मुरा पूरी करते हैं और आप देख रहे हैं सेलानी बाबा का एक बहुत बड़ा मेला बराता है जहां पर इसे भूतों का मेला कहा जाता है या एक आत्मा जो होती है जो स्रीर में परवेश्ट कर जाती है इसको लेकर यही पर सारे फैसले होते हैं यह सेलानी बाबा की दर्गा और यहां से कई लोगों को फाइदे होते हैं और हर इनसान यहां से खुस होके जाता है, यहां पर जो एक बार आता है, जो प्रेत आत्मा होती है, वो बंधन में बन जाती है, इसके बाद में उसे मुक्ती यहीं से मिलती है, और हर वर्स की तरह इस वर्स भी लाखों की तादात में यहां पर पबलिक आई है, और कई लोग कि यहां फायदा होता है हां पाजाम क्या दसक्षाल है? है आराम क्या जो बादार रहती है वरतों है फले बिगकर पढरे आर्करों के ठीक हो जाती है आराम लग़ता है लगडाता है आपका नम बता है चुनिला प्था-ठीज़्ियू जहरा डाक्टर एलाज नहीं कर सकते। उसका इलाज बाबा के दरगाह में किया जाने का दावा किया जाता है सरीर के अंदर निवास करने वाली बुरी आत्माओं का अंति किया जाता है बताया जाता है कि सहलाने बाबा की मज़ा इतिहासिक है जहां हर रोज कई लोगों का आना जाना लगा रहता है खासकर हुली और रंग पंचमी पर यहां मेला लगाया जाता है इस मेले में प्रेत आत्माओं से हमेशा हमेशा के लिए निज़ात दिलाई जाती है बताया जाता है कि सेलानी बाबा के दरगहा पर लोई की जन्जीरे बनी है इस जन्जीर को जो भी प्रेत आत्मा चूती है उस आत्मा का हमिसा हमिसा के लिए अंत हो जाता है यह सेलानी बाबा की मजार अबास, अलमदा और आपास जी की मजार है यहाँ एक बार बंधन बन जाने के बाद उसे हर वर्ष होली आत्वा रंगपन चमी पर बाबा के मजार पर हाजरी देनी ही पड़ती है मैं भूत पिसाचों का फैसला सेलानी बाबा करते हैं और इस लेहाँ से अन जीलों से भी बाबा के मजार पर अपनी हाजरी देने दूर दूर से आते हैं निउज इंडिया एनाइन से परिद मंसूरी की रिपोर्ट झाले एनाइन से परिद मंसूरी की रिपोर्ट